Hello friends, welcome back. आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है KMS। तो बेसिकली KMS क्या होता है? तो KMS मीन्स की की मैनेजमेंट सर्विस। तो सबसे पहले हम KMS पढ़ने से पहले हम encryption के बारे में पढ़ लेते हैं कि encryption क्या होता है, कितने टाइप्स के encryption होते हैं। फिर हम KMS का डेमो करेंगे। तो हम आ, सबसे पहले अभी encryption देख लेते हैं कि क्या होता है। तो फ्रेंड्स, encryption मतलब कि समझ लीजिए आपने कहाँ पे एक जगह पे डेटा स्टोर किया है जो अन जो डेटा अनऑथोराइज एंटिटीज़ ने एक्सेस कर लिया है, तो फिर क्या होगा कि आपका जो डेटा है वो लॉस होने के चांसेस हो सकते हैं। तो वहाँ पे हमें encryption करना पड़ता है। तो the first law of security is defence in depth. So in encrypted all the data. तो जो हम जो डेटा स्टोर करते हैं उसको हम इनक्रिप्ट कर देंगे। मीन्स की data on your hard disk encrypted, data in your database encrypted, data on your file server encrypted. तो हमारा डेटा लॉस ना हो उसके लिए हमें डेटा इनक्रिप्ट करना पड़ता है। ये तो आपको अभी समझ में आ गया। तो अभी देखते हैं कि encryption कितने टाइप्स के होते हैं। तो पहला टाइप है कि सिमेट्रिक की encryption. तो सिमेट्रिक की encryption में क्या होता है कि यहाँ पे हमारा प्लेन टेक्स्ट अवेलेबल है और यहाँ पे हमने जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे इनक्रिप्ट किया है और यहाँ पे जाके हमारा प्लेन टेक्स्ट डिक्रिप्ट हो रहा है। तो सिमेट्रिक की encryption क्या होता है कि encryption और decryption करते टाइम एक ही की यूज़ होगी, मीन्स कि सेम की यूज़ होती है encryption और decryption करने के टाइम। तो ये सिमेट्रिक की encryption हो गया। अभी उसका मीन्स कि यहाँ पे जब हम सिमेट्रिक की encryption यूज़ करते हैं तब तभी हमें राइट encryption एल्गोरिथम यूज़ करना पड़ता है, जैसे कि RSA, वो एक अच्छा एल्गोरिथम है। और अभी सेकंड टाइप है कि असिमेट्रिक की encryption. तो असिमेट्रिक की क्या होता है तो वो देखते हैं हम। तो असिमेट्रिक की क्या होता है, जब यहाँ पे दो कीज़ यूज़ होती है, पब्लिक की एंड प्राइवेट की। इसके लिए इसको पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी भी बोला जाता है। और पब्लिक की होता है इनक्रिप्ट डेटा को इनक्रिप्ट करने के लिए और प्राइवेट की होता है डेटा को डिक्रिप्ट करने के लिए। आप पब्लिक की किसी को भी शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको थोड़ा घना encryption के बारे में नॉलेज आ गया रहेगा कि आपको डेटा को सिक्योर करना है तो आपको encryption डेटा को इनक्रिप्ट करना पड़ेगा, जहाँ पे आप अपनी फाइल को इनक्रिप्ट कर सकते हो, आपके डेटाबेस को इनक्रिप्ट कर सकते हो, आपके डेटा को इनक्रिप्ट कर सकते हो। इनक्रिप्ट encryption के दो टाइप्स होते हैं, symmetric encryption and asymmetric encryption. Symmetric encryption में सेम कीज यूज होती है for encryption and decryption. Asymmetric key में दो कीज यूज होती है, public key and private key. Public key in data को इनक्रिप्ट करने में यूज़ होती है और प्राइवेट की डेटा को डिक्रिप्ट करने में यूज़ होती है।
तो गाइस अभी हम KMS पे आते हैं। अभी आपको encryption का नॉलेज आ गया है, तो अभी हम KMS पे आते हैं और देखते हैं KMS होता क्या है। तो गाइस KMS हमें एक सर्विस है जिसे हम बोलते हैं की मैनेजमेंट सर्विस, जो हमें गूगल क्लाउड प्रोवाइड करता है। तो KMS के अंदर आप क्रिप्टोग्राफिक क्रिप्टोग्राफी जो कीज़ है जैसे कि सिमेट्रिक एंड असिमेट्रिक कीज़ आप क्रिएट कर सकते हो और उसको मैनेज कर सकते हो एंड वो कीज़ को आप कंट्रोल कर सकते हो एंड gcp सर्विस के अंदर आप उस वो कीज़ को आप कंट्रोल कर सकते हो एंड वो हमें इनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट और साइन डेटा की APIs provide करता है एंड वो all almost all GCP service के साथ इंटीग्रेट्स रहती है। और यहाँ पे टाइप देख तीन टाइप्स अवेलेबल है गूगल मैनेज की, जहाँ पे हमें कोई भी कॉन्फ़िगरेशन की रिक्वायर्ड नहीं होती है। कस्टमर सप्लाई की यूज़ की फ्रॉम KMS, KMS की की आप यूज़ कर सकते हो। कस्टमर सप्लाई की प्रोवाइड योर ओन की आप अपनी ओन की प्रोवाइड कर सकते हो। तो गाइस अभी हम KMS की सर्विस का एक डेमो करते हैं। तो सबसे पहले हम गूगल क्लाउड कंसोल पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे मैं गूगल क्लाउड के कंसोल पेज में आ चुका हूँ। तो अभी हम KMS का एक डेमो करते हैं। तो सबसे पहले सर्च बार में जाके KMS सर्च करते हैं और यहाँ पे केस मैनेजमेंट पे क्लिक करते हैं। तो अभी KMS के KMS में सबसे पहले हमें की रिंग क्रिएट करनी पड़ती है, फिर उसके बाद हम KMS की सर्विस को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं की रिंग का नाम दे देता हूँ की रिंग और यहाँ पे लोकेशन टाइप दो ऑप्शंस अवेलेबल है, region and multi region. Multi regions के अंदर आप यहाँ पे ग्लोबल है, यूरोप है, फिर एशिया है। तो मैं ग्लोबल जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है वो ही यूज़ करता हूँ और सिंपली क्रिएट पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे key ring has been created लिखा हुआ आ गया है। यहाँ पे हमारी की रिंग क्रिएट हो चुकी है और यहाँ पे की रिंग के अंदर यहाँ पे हमें जो क्रिएट की करनी है तो उसके लिए आपको और डिटेल्स दी गई है, जहाँ पे आपका प्रोजेक्ट नेम एंड लोकेशन बताया हुआ है। फिर यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि कौन से टाइप की आपको की क्रिएट करनी है, जनरेटेड की, इम्पोर्टेड की और एक्सटर्नल मैनेज की। तो जनरेटेड की की वो हमें की जनरेट करके देगा, इम्पोर्ट की कि हम की को इम्पोर्ट कर सकते हैं और एक्सटर्नल मैनेज की यहाँ पे आप एक्सटर्नल कीज़ को मैनेज कर सकते हो। वो ऑप्शन अभी अवेलेबल नहीं है क्योंकि हमने मल्टी रीजन के अंदर ग्लोबल यूज़ किया है। अगर आप रीजन्स के रीजन्स के अंदर आप यूज़ रीजन्स वो रीजन्स आप यूज़ करते हो तो आपको ये ऑप्शंस अवेलेबल हो जाता है। तो यहाँ पे आप की का नेम दे देते हैं, तो हम देते हैं डेमो की और यहाँ पे प्रोटेक्शन लेवल एक सॉफ्टवेयर है और HSM है, तो हम डिफ़ॉल्ट ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं जो है सॉफ्टवेयर। और पर्पस ऑफ इस यहाँ पे आप सिमेट्रिक इनक्रिप्ट डिक्रिप्ट और asymmetric sign, asymmetric decrypt and make signing verification, यहाँ पे चार पर्पस अवेलेबल है। तो हम सिमेट्रिक इनक्रिप्ट डिक्रिप्ट पे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। और यहाँ पे की रोटेशन पीरियड यहाँ पे 19 डेज है। आप max to max one three sixty five days कर सकते हो, लेकिन अभी हम 19 डेज जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है वो ओके 30 डेज करते हैं हम। और यहाँ पे दिखा रहा है कि starting on 11/25 and 2021। सो यहाँ पे आप लेबल्स ऐड करना चाहते हो तो लेबल ऐड कर सकते हो। तो अभी हमें कोई लेबल ऐड नहीं करना, तो हम सिंपली क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और हमारी की की क्रिएट हो रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे डेमो की अवेलेबल हो चुकी है, हमारी डेमो की क्रिएट हो चुकी है। तो अभी बात आती है कि इस की को हम यूज़ कहाँ पे करें, तो उसके लिए हम इंस्टेंस में जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे कंप्यूट इंजन में जाके वीएम इंस्टेंस में क्लिक करेंगे और सिंपली क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप आपने जो की क्रिएट की है वो यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे इंस्टेंस का नेम है इंस्टेंस वन, उसका रीजन सिलेक्ट हुआ US central one and zone US central one A. तो यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और ऑप्शंस देखते हैं कि कहाँ पे हम अपनी की को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप डिस्क के अंदर अपनी की यूज़ कर सकते हो। तो simply add a new disk पे क्लिक करते हैं और डिस्क का नाम देते हैं जो डिस्क वन है वो। और यहाँ पे आपको encryption का ऑप्शंस अवेलेबल है, जहाँ पे मैंने बताया था कि तीन टाइप्स होते हैं गूगल manage encryption की, जहाँ पे आपको कॉन्फ़िगरेशन की कोई रिक्वायर्ड नहीं है। फिर कस्टमर manage encryption की जहाँ पे आप प्रोवाइड करते हो, और ये सप्लाइड encryption की। तो यहाँ पे हम कस्टमर manage encryption की करते हैं, यहाँ पे की यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आपने डेमो की जो क्रिएट किया था वो सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे वार्निंग दे रहा है जहाँ पे इसको परमिशंस की अलाउ परमिशंस चाहिए फॉर इनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट। तो यहाँ पे हम परमिशन दे देते हैं।
सो यहाँ पे दिखा रहा है successfully granted permission to this account. तो यहाँ पे हम अभी सेव करते हैं। तो इस तरीके से आप अपने की यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आ गया है न्यू डिस्क और यहाँ पे सिंपली जाके यहाँ पे वर्चुअल मशीन्स पे क्लिक करके की के साथ आप एक वर्चुअल मशीन्स क्रिएट कर सकते हो। तो आज की वीडियो में देखा कि KMS क्या होता है और उसके पहले हमने देखा कि encryption क्या होता है, हमें क्यों यूज़ करना चाहिए, encryption कितने टाइप्स का होता है, फिर हमने KMS का डेमो देखा। तो आज की वीडियो बस यही तक। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.